हेलो फ्रेंड्स, यूके निटिंग में आपका स्वागत है, आज मैं आपके साथ बहुती सुन्दर, बहुती आसान सिंगल कलर का पैटन सेयर करने जारी हूँ, इस पैटन को आप अल प्रोजक्ट में अपलाई कर सकते हैं, दोस्तों आप मुसे फेस्बुक और इस्टा में भ फंदे डाल लेने हैं, फिर कोई साभी बॉडर बनाके कमपलेट कलेंगे, बॉडर कमपलेट होने के बाद फ्रेंट साइड से पैटन की फर्स्ट रोब, फर्स्ट रोब में देखिए, पहला फंदा उता लेंगे, यह पहला फंदा उता लेना है, धागा पीछे ही रहेगा, दो फंदे सीधे बुनेंगे एक, दो दो फंदे सीधे फिर देखिए एक फंदा बिना बुने उतारेंगे फिर दो फंदे सीधे एक फंदा हमने बिना बुने उतार लेना है नेस्ट हमने दो फंदे सीधे बुन लेने है और नेस्ट एक फंदा बिना बुने उतारेंगे फिर नेस्ट सेम प्रोसिस रिपीट होगा दो फंदे सीधे बुनेंगे एक फंदा बिना बुने उतारेंगे और देखें लास्ट में दो फंदे सीधे आ जाएंगे और एक last का फंदा भी सीधा आजाएगा तो देखे ये front side से हमारी pattern की first row complete हो गई हमारे project में जितने भी फंदे होंगे हमने यही process repeat करते हुए pattern की first row complete कर लेनी है फिर देखे back side से second row अब second row में देखे पहला फंदा उतारेंगे धागा पीछे कर लेंगे अब देखे front side की तरब से देखे जो दो फंदे सीधे आये हैं वो back side से भी सीधे आएंगे तो देखे दो फंदे सीधे बुन लेंगे धागा अपनी side अब देखे front side की तरब से देखे जो एक फंदा हमने बिना बुने उतारा है इसको हम बैक साइट की तरब से भी बिना बुने उतारेंगे, फिर धागा पीछे कर लेंगे, नेश्ट हमने दो फंदे सीधे बुने हैं, फिर धागा अपनी साइट करेंगे, एक फंदा हम बिना बुने उतारेंगे, फिर धागा पीछे, दो फंदे सीधे बुनेंगे, फिर धागा अपनी साइड एक फंदा हम बिना बुने उतारेंगे फिर धागा पीछे दो फंदे सीधे आ जाएंगे लास्ट का फंदा उल्टा आ जाएगा तो देखें ये बैक साइड से हमारी पैटर्न की सेकिंड रोग कंफलीट हो गई देखें फ्रेंड साइड से पैटर्न की थर्ड रोग अब थर्ड रोग में देखें पहला फंदा उतार लेंगे धागा अपनी साइड करेंगे अब देखें नेस्ट हमने दो फंदे बिना बुने उतार लेने एक दो फिर धागा पीछे करेंगे अब देखें नेस्ट हमारा जो ये फंदा है बिना बुने इसको हमन सीधा बुन के उतारना है तो देखे सीधी साइड से हम ऐसे सलाई डालेंगे और इस फंदे को सीधा बुनेंगे फिर धागा अपनी साइड दो फंदे हम बिना बुने उतार लेंगे फिर धागा पीछे करेंगे एक फंदा हमने सीधा बुने तो देखे जो फंदा हमने बिना इस फंदे को सीधा बुनेंगे और सीधी साइड से सलाइट आरेंगे और इस फंदे को सीधा बुनेंगे फिर धागा अपनी साइड करेंगे दो फंदे बिना बुने उतारेंगे धागा पीछे नेश्ट फंदा हम सीधा बुनेंगे फिर धागा अपनी साइड दो फंदे बिन पुने और लास्ट का फंदा सीधा ये दित कि फ्रंट सैडर से हमारी थर्डो में अब भैक साइड से फोर्तो में दिखें पहला फंदा उतार लेंगे धागा पीछे करेंगे और वैक साइड से फोर्तो को हमने शीधा बंते arises effect करना है इस देखें बैक साइड से हमारी फूर्दरो कम्प्लीट हो गई अब दीखें फ्रेंट साइड से फिपतरो अब फिपतरो में हमारा पैटर्न रिपीट हो गा तो देखें यांपे रिपीट रो पहला फंदा उतार लेंगे यह पहला फंदा उतार दिया, आप देखें, नेस्ट हमने दो फंदे सीधे बुनने, एक, दो, दो फंदे सीधे, आप नेस्ट फंदा हमने बिना बुने उतार लेना है, यह देखें, यह फंदा जो नीचे से सीधा दिखाए दे रहा है, यह फंदा हमने बिना बुने उतार ल एक फंदा बिना बुने, दो फंदे सीधे आ जाएंगे, एक फंदा हम बिना बुने उतारेंगे, दो फंदे सीधे बुनके उतारेंगे, और लास्ट का फंदा भी सीधा बुनेगे. तो देखे ये front side से हमारी 5th row complete हो गई, 5th row में हमारा pattern repeat हो रहा था, 5th row को हमने 1st row की तरह बुनते हुए complete किया, अब back side से जो 6th row आएगी उसको हम 2nd row की तरह बुनते हुए complete करेंगे, इस तरह हम अपने pattern को repeat करते जाएंगे, और बनके देखे हमारा pattern कुछ इस तरह से आ जाए आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो, तो किरपया लाइक करें, सियर करें, कमेंट करें, और आप हमारे चैनल में नहीं हो तो प्लीज सब्सक्राइब करना न भूले, थैंक्यू करें, ह報न करें लाएंगे, नहीं है मतर्दक इस प्लीज साल penуется, तरहे हमारा करें लाएंगे, की जाएंगे, तो प्लीज से ओंक प्लीज से लाएंगे. झाल झाल